गुजरात में लोगों को जल्थी तेज गर्मी से राहत मिलने वाली है मंगलवार को यहां मौनसून ने दस्तक दे दी है मौसम विभाग के अनुसार इस बार राज्य में मौनसून चार दिन जल्दी आया है आम तौर पर यहां 15 जून तक मौनसून पहुचता है मौसम विभाग के एक अधिकारी की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार दक्षिन पश्चिम मानसून ने मंगलवार को गुजरात में दस्तक दी और इसकी उत्तरी सीमा राज्य के दक्षिनी हिस्से में नवसारी जिले से होकर गुजरी समाचार एजनसी पी टी आई ने आई एमडी एहमदाबाद के वैज्जानिक रामाश्रय यादव के हवाले से बताया कि अगले दो दिनों में गुजरात के सभी जिलों में गरच के साथ हलकी से मध्यम बारिश होने की उम्मीद है इधर गांधीन गर्स्थित राज्य आपातकालीन परिचालन केंद्र ने कहा कि मंगलवार सुभा छे बजे समाप्थ हुए 24 घंटों में कई जिलों में अलग-अलग इलाकों में 1-40 मिमी तक बारिश हुई S.A.O.C. ने कहा कि महिसागर जिले के संत्रामपुर और पंचमहल के मोर्वा हदफ में इस अवधी के दौरान सबसे अधिक 40 और 27 मिमी बारिश हुई I.M.D. ने अपने पूर्वानुमान में कहा कि सभी जिलों में अलग-अलग स्थानों पर हलकी बारिश के साथ 30-40 किमी प्रती घंटे की रफ्तार से बिजली गिरने और हवा चलने की संभावना है I.M.D. पहले ही कह चुका है कि भारत में जून में सामान्य बारिश होने की संभावना है